एक भारत था दो तीन हजार साल पहले, एक भारत था जो सौ दो सौ साल पहले, एक भारत अभी था साठ सत्तर साल पहले, और एक आज है भारत 2022 में, और एक भारत कब होगा? भविष्य में। तो भारत कैसे बनता है? भारत बनता है यहाँ के लोगों से, यहाँ के लोगों से। जो यहाँ के लोग होते हैं, जैसे लोग होंगे, अगर ईमानदार लोग होंगे तो भारत कैसा बनेगा? ईमानदार भारत। अगर यहाँ के लोग चोर हो गए तो कैसा बन जाएगा भारत? चोर भारत। यहाँ का अगर, यहाँ के लोग अगर कायर होंगे तो कैसा भारत बन जाएगा? कायर भारत। तो जो इस समय देश है भारत, वो किससे बना है? वो जैसे master हो गए, docter हो गए, ठीक है, पुलिस वाले हो गए, आर्मी हो गए, यहाँ के neta हो गए, तो इन लोगों ने आज का भारत बनाया है। और कल का भारत तुम लोग बनाओगे। तुम लोग बच्चे हो, कल का भारत कौन बनाएगा? जैसे तुम होगे वैसा भारत बन जाएगा। अगर तुम चोरी सीख रहे हो तो भारत कैसा बन जाएगा? चोर भारत आगे का बन जाएगा। तो इसीलिए बच्चे जो होते हैं उनको पढ़ाया जाता है। टीचर को चाहिए कि उनको लगन से पढ़ाए। बच्चे देखें अपने टीचर को, उसको सीखें कि हमारे master साहब ऐसे पढ़ाते थे, अब हम आज टीचर हो गए तो हम भी ऐसे पढ़ाएंगे, ठीक है। जब हम पढ़ते थे तो हमको जिन टीचरों ने पढ़ाया था उनसे हमने प्रेरणा ली, आज हम तुमको पढ़ाते हैं, उसमें कुछ नई चीज़ें डालते हैं, कुछ नए तरीके से पढ़ाते हैं तुमको, ठीक है। इसी तरह तुम आज हमसे पढ़ रहे हो, हमारे अंदर भी कुछ कमी होगी तो वो तुमको देखनी है। और कल को जब तुम पुलिस वाले बनोगे, आर्मी में जाओगे या neta बनोगे, इसमें से कई बच्चे ऐसे हैं जो हो सकता है आगे चल के गांव के प्रधान बन जाएं, गांव के बीडीसी बन जाएं, ठीक है। तो आज जैसे तुम देख रहे हो कि अपने स्कूल में कौन-कौन सी अव्यवस्था है, देख रहे हो नहीं देख रहे हो? पानी भर जाता है ग्राउंड में, इंटरलॉकिंग नहीं है, नाली नहीं है, जो शौचालय मूत्रालय बन रहे हैं तो उनमें कोई जाने वाला कोई काम ही नहीं, इतने छोटे-छोटे। तो आज तुम ये चीज़ें देख रहे हो, कल जब तुम प्रधान बनोगे, पढ़ लिख रहे हो, इलेक्शन आएगा, हर पाँच साल में इलेक्शन होता है, तब तुम लोग इन कमियों को दूर करोगे कि नहीं दूर करोगे? करोगे दूर? कि ये सोचोगे कि हम तो पढ़ते नहीं हैं, हम क्यों स्कूल को सही कराएं, क्यों स्कूल को सही कराएं, ये सोचोगे? बताओ, नहीं सोचोगे ना? इनकी तरफ कैमरा करो जरा। तो कल को जब तुम लोग प्रधान बन जाओगे या कोई neta बन गए, बीडीसी बन गए, तो स्कूल है या तुम्हारा गांव है तो उसका विकास करोगे या नहीं करोगे? गांव में आज पानी भर जाता है, तुम लोग निकलते हो पैदल, दिक्कत होती है तुमको कि नहीं होती? तो तुम जब प्रधान बनोगे तो तुम्हारा पहला लक्ष्य होना चाहिए कि गांव में कहीं भी पानी भरने नहीं देंगे। हम जब बचपन में छोटे थे तो हमको जाने में बहुत दिक्कत होती है, और आज जो ये छोटे-छोटे बच्चे जा रहे हैं स्कूल, इनको बहुत दिक्कत हो-, होती होगी, तभी तो अच्छा भारत बनेगा।
तो जो भारत पहले था उससे आज कई गुना अच्छा भारत है, और आज जैसा है इससे कई गुना अच्छा भारत कब बनेगा? जब तुम लोग इसकी कमान संभालोगे। तुम छोटे छोटे बच्चे हो, बड़े हो जाओगे, वयस्क हो जाओगे, युवा हो जाओगे, ठीक है, तब तुम लोग जब इसकी कमान संभालोगे। अभी तो तुम दूसरे के सहारे हो, अभी तुम्हारे हाथ में कमान है, तुमको वोट डालने का भी अधिकार नहीं है। है अधिकार? सुमित माला न जपो, चुपचाप बैठो। तुमको वोट डालने का अधिकार है? अभी तुम मुख्य धारा में नहीं आए हो, अभी तुमको वोट डालने का अधिकार नहीं है, प्रधान बनने का अधिकार नहीं है। तुम जब प्रधान बनोगे, तुम जब नेता बनोगे, तुम जब ब्लॉक प्रमुख बनोगे, कोई vidhayak बनेगा, कोई सांसद बनता है, तब तुम आज जिन कठिनाइयों से जूझ रहे हो इनको तुम्हें दूर करना है। तो जब इन कठिनाइयों को दूर कर दोगे, मान लिया तुम प्रधान बन गए और स्कूल में अपने सब पूरी टाइल्स वाइल्स व्यवस्था बढ़िया कर दी, पानी भी कर दिया, झूले भी लगवा दिए, लाइट पंखा, अभी बैठे रहते तो पंखा नहीं है, गर्मी में बैठे रहते हो, तो बन गए तुम प्रधान, तो सबसे पहले तुम्हारा दिमाग कहाँ जाएगा कि हम जब स्कूल पे पढ़ते थे तो गर्मी लगती थी, हम स्कूल में पंखा लगवाएंगे, ठीक है, तब तुम्हारा जो है स्कूल कैसा हो जाएगा? अच्छा। तो जब तुम्हारा स्कूल अच्छा हो जाएगा, इधर तुम्हारा स्कूल जब अच्छा हो जाएगा तो तुम्हारा देश भी अच्छा हो जाएगा। हो जाएगा नहीं हो जाएगा? देश कैसे बना है अपना भारत? गांवों से, शहरों से। तो भारत को अच्छा कब कहेंगे? जब यहाँ के गांव अच्छे होंगे, यहाँ की सड़कें अच्छी होंगी, यहाँ के स्कूल अच्छे होंगे, यहाँ के अस्पताल अच्छे होंगे, ठीक है। तो अस्पताल अच्छे कैसे होंगे? जब तुम लोग आगे बढ़ोगे, तुम लोग जब अपने हाथ में कमान लोगे, ठीक है। अभी के आदमी कैसे हैं? अभी कुछ अच्छे भी आदमी हैं, कुछ खराब भी आदमी हैं। अभी तुम्हारे गांव में दो बच्चों की डेथ हो गई, तरबूज खाने गए थे गंगा जी के किनारे और उनको वहाँ पे पीट पीट के मार डाला। तुम्हारे ही साथी थे वो, और उनको कोई न्याय मिला? पुलिस ने उनको कुछ न्याय दिया? पुलिस ने पैसे खा लिए और वो गरीब जो उनके माता पिता थे उनको कोई न्याय मिला? नहीं मिला। पुलिस ने पैसे खा लिए, काम खत्म हो गया, उनकी पोस्टमार्टम रिपोर्ट ही नहीं आई और अपराधी ऐसे ही घूम रहे हैं। तो आगे जब तुम बढ़ोगे तो क्या तुम ऐसी पुलिस बनोगे कि अच्छी पुलिस बनोगे जो अपराधी को सजा देगी या अपराधी से पैसे ले लेगी, ये वाली पुलिस बनोगे? कौन सी पुलिस बनोगे?
जो अपराधी को
अपराधी को जो सजा दे, है ना, तभी तो भारत अच्छा बनेगा। तो ठीक है, आज का टॉपिक खत्म करते हैं। आज का भारत ये तुमको देखना है। तुम जाओगे यहाँ से घर जाओगे, घर से स्कूल आते हो, पर डे देखा करो कि आज जो है हमारे गांव में क्या कमी है, ठीक है? एक नोटबुक बनाना, कॉपी में लिखना, ठीक है? कल हम चेक करेंगे सबकी कॉपी। सब लोग अपनी कॉपी में लिखेंगे कि हमारे गांव में पानी भरा रहता है, हमारे स्कूल में झूला नहीं है, हमारे स्कूल में पानी भरा रहता है, हमारे स्कूल में टाइल्स नहीं लगी है, हमारे स्कूल में ये नहीं है, बाहर ऐसे चबूतरा है, ऐसे गलियों में पानी भरा है, नालियाँ साफ नहीं, जो भी तुम्हारे कमी है वो तुम अपनी कॉपी में लिखोगे। और फिर उसके नीचे लाइन क्या लिखना कि जब हम, मैं प्रधान बनूंगा तो मैं इन सब कमियों को दूर करूंगा, ठीक है? अभी छोटे हो, अभी से इन चीज़ों को लिखना स्टार्ट करो, तब जाके जब तुम्हारे हाथ में कमान आएगी। अभी बारह-बारह साल के हो तुम लोग, और छः सात साल बाद तुम लोग इलेक्शन लड़ने के काबिल हो जाओगे। अठारह साल में लड़ने लगते हैं आदमी इलेक्शन, तो छः साल हैं, छः साल में तैयारी कर लीजिए कि हमको क्या क्या करना है, ठीक है? जैसे अभी एक जगह हमने पढ़ा था, पिछली बार जब इलेक्शन हुआ तो प्रधान का पर्चा आया, तो वो प्रधान ने क्या लिखा अपने पर्चे में कि जितने भी गांव में लड़के घूम रहे हैं सबकी शादी करवा देंगे। तो ये भी एक मुद्दा हो गया। तो ऐसे करोगे तो क्या विकास होगा भारत का? होना क्या चाहिए? जितनी गांव की गलियां हैं, गांव है, स्कूल है, इसको सबको क्या कर देंगे? सुंदर। कैसा बना देंगे? लाइट की व्यवस्था सही, पानी की व्यवस्था सही। तभी तो यहाँ कोई नाते रिश्तेदार आएगा तभी तो उसको अच्छा लगेगा कि रिश्तेदार आया और घर के सामने पानी भरा है नाली का, तो क्या कहेगा? कहेगा अरे कैसा गांव है, कहेगा कि नहीं करेगा? बदनामी करेगा तुम्हारे गांव की। और फिर दूसरे नंबर पे किसको गाली देता है? प्रधान को। कहता है कौन प्रधान है, कुछ काम नहीं कराता है, बदतमीज। कहता है कि नहीं कहता आदमी? तो तुम लोग ऐसे गाली मत खाना। जब आगे चल के जब कमान तुम्हारे हाथ में आए तो सब काम कैसे करवाओगे? अच्छे अच्छे, है ना? कुछ पैसा खर्चा होता है किसी काम में? कुछ ऐसे काम होते हैं जिनमें कुछ पैसा नहीं खर्चा होता। जैसे सड़क है तुम्हारी, गांव से निकली है सड़क, उसके आसपास तुमने गेंदा के फूल लगवा दिए किनारे किनारे। किसके फूल? एक लेबर किया, दिन भर में दोनों तरफ फूल लगा देगा, पेड़ लगा देगा। इस समय बरसात चल रही, अभी पंद्रह दिन बाद उनमें फूल आने लगेंगे, बढ़िया गेंदा में फूल आने लगेंगे, तो जो नहीं आएगा गांव तुम्हारे क्या कहेगा? वाह बहुत बढ़िया गांव है, दोनों तरफ फूल लगे। कहेगा नहीं कहेगा?
हम अपने घरे फूल लगाने
कहेगा कि नहीं कहेगा? तो इच्छा शक्ति अगर होगी, ठीक है, इच्छा शक्ति अगर होगी तो तुम अपना गांव अच्छा बना लोगे और कल का भारत भी अच्छा बन जाएगा, ठीक है। तो तुम्हारे कंधों पे भविष्य टिका है किसका? भारत का। हम लोग तो जैसा कर रहे हैं वैसा कर रहे हैं, आज का भारत तो देख ही रहे हो कैसा है।
है कैसा कैसा है बताओ? अच्छा है क्या आज का भारत? हमें तो नहीं लगता आज का भारत अच्छा है। लेकिन पाकिस्तान से, श्रीलंका से और बांग्लादेश से, भूटान से, नेपाल से, इनसे सबसे बहुत अच्छा है। हमारे यहाँ क्योंकि ईमानदार लोग ज़्यादा हैं, बेईमान कम है, बेईमान कम है। लेकिन बेईमान होने नहीं चाहिए, बिल्कुल ख़त्म होने चाहिए। जब तुम लोग जब ये करोगे आगे चल के, तब ये होगा। अभी हर जगह बहुत भ्रष्ट भ्रष्ट लोग हैं। ये देखो संतराम खड़े हैं, गए एक वकील के पास कि हमको न्याय दिला दो। वकील ने कितने रुपए लिए? तीस हजार रुपये ले लिए, उनको न्याय भी नहीं मिला। ऐसे ऐसे वकील हैं, ऐसे ऐसे डॉक्टर हैं। जाओ तुम डॉक्टर के पास दिखाने, तुम्हारे मर्ज कोई नहीं है, बता देगा तुम्हारे बहुत भारी मर्ज है और तुम्हारा ऑपरेशन कर देगा। ऑपरेशन में क्या मिलता उसको? पैसे। अपने गांव के कोटेदार बढ़िया बोलेरो से बैठ के गए, कहाँ? कानपुर गैस्ट्रो लीवर हॉस्पिटल बैठ के गए। वहाँ पे क्या बोला वो? कहला अरे तुम कैसे आ गए, तुम तो बस आते नहीं तो तुम आज ही मर जाते। उनको डरा दिया और उनका क्या कर दिया? ऑपरेशन। ऑपरेशन करने तीन या चार महीना बाद मर गए वो। तो डॉक्टर भी निहायत आजकल के बेईमान, निहायत बेईमान। ये नहीं देखते हैं कौन गरीब है कौन अमीर है। पहुंचे, अगर पहुंच गया कोई मरीज तो उसका ऑपरेशन पक्का। आदमी जाने से डरने लगा है, अस्पताल जाने से आदमी डरने लगा है। अगर पहुंच गए तुम तो बेचो खेत है तो फिर बच्चे होते हैं ना, जो माताएं बहनें होती, जैसे बच्चे हुए पहुंच गए अस्पताल, अब तो अस्पताल में होते हैं पचास साठ हजार अस्सी हजार तक ले लेते हैं, भिखारी बना देते हैं। बच्चा होता है तो होती है खुशी, वो अस्पताल पहुंच गए लेके तो घर में हो गए कर्जदार, तुम कर्जा ले लेके लगाओ। तो हर तरफ भ्रष्टाचार है, उसको कौन खत्म करेगा? कौन खत्म करेगा? तुम लोग। कब खत्म करोगे? जब बड़े होके, जब 18 19 20 साल के हो जाओगे, तुम्ही में से कोई डॉक्टर बनेगा, तुम्ही में से कोई पुलिस बनेगा, तुम्ही में से कोई आर्मी में जाएगा, कोई प्रधान बनेगा, कोई बीडीसी बनेगा, कोई ब्लॉक प्रमुख बनेगा, कोई विधायक बनेगा, तब खत्म होगा ये। समझ में आई बात कि नहीं आई? तो कस के तैयार हो, कमर कस के? ठीक है, धन्यवाद। अभी।